Hello viewers, I doctor S V K Lal welcome you all in my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लें ताकि अलग अलग बीमारियों से और उसके इलाज से संबंधित जो मैं वीडियो इस पर डालते रहता हूं उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचे। आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आपके साथ हैं। वो टॉपिक है warts, जिसको हिंदी में हम मस्सा कहते हैं। तो जो एलोपैथिक डायग्नोसिस हुआ है उसके हिसाब से मस्सा क्या है, तो मस्सा एक ख़ास तरह के वायरस के कारण होने वाली बीमारी है। तब तो जो है हम एंटीवायरिक वायरल दवाई दें तो उससे ये ठीक हो जाएगा, लेकिन कई बार हम देखते हैं कि उसका भी असर नहीं होता है और मतलब मस्सा लाइलाज जैसा हो जाता है। और अंग्रेजी में हम जाते हैं तो उसको पैच को अगर दस जगह मस्सा है तो दसों जगह थोड़ा थोड़ा काट काट करके उसको जड़ से निकालेगा, फिर हो जाएगा। और मस्सा के बाद वो एकदम बड़ा विचित्र दाग सा छोड़ जाएगा। वहीं हम होम्योपैथी में देखते हैं कि कुछ दवाइयाँ इतनी अच्छी हैं कि उसमें आप एक दो खुराक दवाई ले लें तो आपका मस्सा जड़ से ख़त्म हो जाता है। ऐसी ही एक दवा है थूजा, जो किंग ऑफ साइकोटिक मेडिसिन है। और होम्योपैथी हिसाब से जो ये जो मस्सा होता है ये साइकोटिक दोष के कारण हो सकता है या सिफिलिटिक हो सकता है। इसी हिसाब से मस्सा के साइज में भी होता है। तो थूजा जो बेसिकली दिया जाता है वो ऐसे मस्सा में दिया जाता है जो एकदम गोभी के फूल जैसा मस्सा हो, जिसमें एक मस्सा में दो तीन मुंह चार मुंह हो। तो इस तरह से हम थूजा देते हैं। लेकिन एक थूजा ही दवा नहीं है और कई केस ऐसा भी आता है जबकि आप थूजा बार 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 थूजा दे रहे हैं और पेशेंट को ठीक नहीं हो रहा है। तो इस कंडीशन में समीक्षा की बात है और पूरा सिम्टम्स लेने की बात है, क्योंकि कई एक जो मस्सा का केस है वो कभी नेट्रम म्यूर से बहुत आराम से ठीक हो जाता है, वो भी एक से दो खुराक में। तो कभी हम देख सकते हैं कि नेट्रम म्यूर के अलावा एंटीम क्रूड हो गया या मतलब कस्टिकम हो गया या एसिड नाइट्रिकम हो गया। ऐसे ही एक केस को मैंने ठीक किया था, पचास वर्ष के एक सज्जन जिनका कि पूरा चेहरा पर नुकीला नुकीला टाइप का मस्सा हो गया था। मैंने थूजा दिया 200 में, फिर वन एम में, फिर टेन एम में एक खुराक करके, लेकिन बहुत लाभ नहीं हो पाया था, या यूँ कह लीजिए थोड़ा सा लाभ हुआ और वैसे ही के वैसा ही था। अब वो सज्जन जो है सो दाढ़ी रखने लगे। फिर मैंने सिलेक्शन किया टंग के आधार पर, मैप लाइक टंग और मतलब कुछ स्वभाव के हिसाब से मैंने दवाई सेलेक्ट किया एसिड नाइट्रिकम, और एसिड नाइट्रिकम तीस पावर में सुबह शाम दिया, तीन से चार बूंद, और एक दवाई दिया थूजा तीस पावर में दोपहर रात। तो ये दवा के प्रयोग से एक सप्ताह के अंदर में पूरा मस्सा झड़ गया। तो इस तरह से हम एक दवाई सिर्फ थूजा के प्रति अंधविश्वासी नहीं बने। और एक बहुत अच्छे डॉक्टर थे जो होम्योपैथी का काफ़ी अध्ययन कर रखा था उन्होंने, तो उनके पास एक मस्सा वाला केस आया। तो उससे पहले वो कई डॉक्टर सबसे इलाज करा चुका था, थूजा भी पड़ा था, causticum, acid nitricum, magnesia sulph, और किसी भी दवाई से वो नहीं ठीक हो पा रहा था। तो उन्होंने क्या किया, वन एम जो थूजा है उसको एक गोली तैयार ही था दवा, मतलब पाँच एम एल डिस्टिल वाटर में एक गोली डाल दिया और उसको मिला करके आ कहा कि इसको पी जाने के लिए और एक महीना तक तो कोई दवाई नहीं खाने के लिए। और सचमुच में एक महीना में वो झड़ गया। तो थूजा डीप एक्टिंग मेडिसिन है। अगर हम इसके चार्ट को देखें तो इसका असर मतलब साठ दिन यानी कि दो महीना तक रहता है। लेकिन हम कई बार थूजा को बार बार रिपीट करते हैं तो फिर लाभ नहीं हो पाता है। तो ये नॉर्म्स ज़रूरी है। जो थूजा जैसा डीप एक्टिंग मेडिसिन को अगर आप बार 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 रिपीट कर रहे हैं तो कई मामले में हमें बहुत असफलता मिलती है। आज मैं चर्चा करूंगा एक बहुत ही विलक्षण दवाई की, नई दवा है, वो दवाई है कैलकेरिया कैल्सिनेटा। जब आप ही कंफ्यूज हों कि हम warts के मामले में थूजा दें कि एंटीम क्रूडम दें कि नेट्रम म्यूर दें कि कास्टिकम दें, ये जज नहीं हो पा रहा हो, तब आप इस दवाई का प्रयोग कीजिए। Calcarea calcinata three X power में दे सकते हैं या तीस पावर में या दो सौ में, तीनों में से कोई पावर दिया जा सकता है। इसको सुबह शाम तीन से चार बूंद दीजिए। लगभग लेकिन चलाना पड़ता है पंद्रह दिन, कभी कभी महीना भी, लेकिन बहुत अच्छा काम करने वाली दवाई है। और एक दवाई है नेट्रम म्यूर। तो नेट्रम म्यूर में हम देख सकते हैं कि इसका तीस पावर से लेकर के वन एम तक प्रिस्क्राइब्ड है मस्सा के मामले में, लेकिन मतलब नमक खाने का टेंडेंसी ज़्यादा हो तो उस वैसे व्यक्ति के मस्सा में बहुत उपयोगी दवा है ये। फिर एक दवाई है बेराइटा कार्ब, जो हैनीमैन के ज़माने ही से मस्सा के लिए यूज होता आ रहा है। तो अगर मतलब लक्षण ठीक बैठे तो तीस पावर में बेराइटा कार्ब देने से मस्सा में काफ़ी आराम मिल जाता है। फिर एक दवाई है कि मतलब उंगली का मस्सा हो तो हम काली कार्ब देते हैं, और उसका रंग अगर लाल हो तो उसके सेज में हम कैलकेरिया कार्ब देते हैं। तो इस तरह से और भी दवाइयाँ हैं, जैसे नेट्रम सल भी हम मस्सा की बहुत अच्छी दवा है। तो उसमें क्या होता है कि मस्सा पूरा शरीर में मस्सा होने की प्रवृत्ति होती है और लाल लाल थक्का से भरा हुआ जो मस्सा हो तो उसमें हम नेट्रम सल्फ देते।